कोलकाता आरजीकर हॉस्पिटल में ट्रेनी लेडी डॉक्टर की हत्या के बाद देश भर में बवाल मचा हुआ है। ट्रेनी डॉक्टर की हत्या और RG Kar medical college के छात्रों के आंदोलन के समर्थन में इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने 24 घंटे के बंद का ऐलान किया है। यह बंद 17 अगस्त सुबह 6 बजे से 18 अगस्त की सुबह 6 बजे तक चलेगा। साथ ही देश के कई मेडिकल एसोसिएशन ने भी बंद को समर्थन दिया है। उधर पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने भी शाम चार बजे से बंगाल बंद का ऐलान किया है। वे आरजीकर अस्पताल तक पैदल मार्च का कार्यक्रम बनाया है। बंगाल भाजपा ने भी दो घंटे का रास्ता रोको आंदोलन का ऐलान किया है। भाजपा के अध्यक्ष शुभेंदु अधिकारी ने गृह मंत्रालय से अस्पताल में केंद्रीय बल तैनात करने की मांग की। इस बीच केंद्रीय जांच ब्यूरो ने इस मामले की जांच शुरू कर दी है। एजेंसी ने गुरुवार की देर रात पीड़िता के माता पिता से बातचीत की। साथ ही अस्पताल के पांच डॉक्टर्स, इससे के पूर्व चिकित्सा superintendent cum vice principal, MSVP, chest विभाग के प्रमुख और प्रिंसिपल से पूछताछ की। इस बीच कोलकाता पुलिस ने आधी रात को किए गए विरोध प्रदर्शन के दौरान अस्पताल में तोड़फोड़ की घटना में शामिल 12 लोगों को गिरफ्तार किया है।